Good afternoon to all of you. My name is Abhishek Kumar और आज की जो हमारी ट्रेनिंग है, ये ट्रेनिंग है हमारी रिलेटेड टू सीआरएम पोर्टल, क्योंकि ये डे वन ट्रेनिंग है सीआरएम एंड ऑन बोर्डिंग से रिलेटेड। तो आपको इस ट्रेनिंग सेशन में मैं जानकारी प्रोवाइड कराने वाला हूँ कि आप किस तरीके से सीआरएम पोर्टल को यूज कर सकते हैं और क्या-क्या काम आप कर सकते हैं सीआरएम पोर्टल पे और कैसे आप सीआरएम पोर्टल को यूज कर सकते हैं। तो इसी के लिए ये ट्रेनिंग सेशन हमने रखी है ताकि आपको ट्रेनिंग में सारी जानकारियां मिल जाए और आप अपने सीआरएम पोर्टल को यूज करते हुए अच्छे से काम स्टार्ट कर पाएं और अच्छे से आप अपना वर्क कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं अपने ट्रेनिंग सेशन को। आप सभी से मैं गुजारिश करूंगा कि आप लोग क्या मुझे सुन पा रहे हैं, इसके लिए मुझे एक बार कंफर्मेशन कर दीजिए प्लीज। ठीक है, सो बहुत बहुत धन्यवाद आपका बताने के लिए। तो सबसे पहले जैसे कि आपको पता है कि आप जब जीएसटी सुविधा केंद्र फ्रेंचाइजी लेते हैं तो फ्रेंचाइजी लेने के बाद आपको एक सीआरएम पोर्टल प्रोवाइड किया जाता है, जिसका आपको एक यूआरएल लिंक दिया जाता है। यूआरएल लिंक है www.gstsuvidhakendra.org.in। इस यूआरएल लिंक के साथ साथ आपको आपका एक यूजर आईडी और पासवर्ड आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो उसके द्वारा आप अपना जो पोर्टल है वो लॉगिन कर पाते हैं। तो सबसे पहले जैसे आपको user ID and password provide किया जाता है हमारे द्वारा, एक welcome आपको मेल जाता है हमारी तरफ से, उसमें आपका यूजर आईडी पासवर्ड और आपको यूआरएल लिंक प्रोवाइड किया जाता है। तो इसी में आपको सबसे पहले अपना यूआरएल लिंक एंटर करना होता है ब्राउजर के ऊपर और आपको अपना user ID and password enter करना होता है। User ID and password enter करने के बाद आप सबसे पहले लॉगिन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं वैसे ही आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको एक ओटीपी प्रोवाइड किया जाता है, कुछ इस तरीके से, जैसे आप यहाँ पे देख पाएँगे अभी, इस तरीके से आपको ओटीपी प्रोवाइड किया जाता है। आप इस ओटीपी को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं या फिर आप इसे मैनुअली एंटर करके भी वैलिडेट एंड लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपका पोर्टल जो है वो वेरीफाई होके लॉगिन हो जाता है। ठीक है, अब इसमें जैसे आपका ये पोर्टल लॉगिन हो जाता है, पोर्टल लॉगिन होने के बाद आपको एक नोटिफिकेशन यहाँ पे इस तरीके से मिलता है, जो भी हमारी कोई नई प्रोडक्ट अगर लॉन्च होती है या कुछ इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी होती है तो उसका एक नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। ठीक है, इसके साथ साथ आप सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एक जो है लोगो दिखाई देता है, जीएसटी सुविधा केंद्र का रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क लोगो हमारे द्वारा आपको प्रोवाइड किया गया है, वो लोगो आपको यहाँ पे दिखाई देता है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे आपका नाम, जो आपका नाम है पोर्टल पे वो नाम आपको शो होगा, आपका जो ब्रांच आईडी है वो आपको शो होगी। ठीक है, और इसके साथ साथ आपके वॉलेट का बैलेंस, कि आपके वॉलेट में कितना बैलेंस अवेलेबल है, ये वॉलेट बैलेंस आपको यहाँ पे शो होता है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर एक लॉग आउट बटन दिया गया है, जिस लॉग आउट बटन के द्वारा आप अपना जो सीआरएम पोर्टल है उसे लॉग आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि एक नोटिफिकेशन टैब चल रहा है, तो हमारी जो भी इम्पोर्टेंट अपडेट्स होती हैं, जो कि हमारे सारे जीएसके को जानकारी होनी चाहिए उस अपडेट की, तो हम एक नोटिफिकेशन चला देते हैं हमेशा हमारे सीआरएम पोर्टल पे, जिसके थ्रू आप ये जो सीआरएम पोर्टल पे नोटिफिकेशन है वो देख सकते हैं और इम्पोर्टेंट अपडेट की जानकारी आपको सीआरएम पोर्टल पर ही मिल जाती है। ठीक है, इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले आपको एक टैब दिखाई देता है जो कि है वेयर एम आई का। अगर आप इस टैब को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले शो होता है कि आपने क्या-क्या एक्टिविटी अपने पोर्टल पे कर ली है, जो कि आपको फर्स्ट टाइम रिक्वायर्ड होती है जब आप जीएसटी सुविधा केंद्र फ्रेंचाइजी लेते हैं। तो सबसे पहले एक्टिविटी आपकी क्या होती है जो रिक्वायर्ड है आपके लिए, ये है आपका बेसिक डिटेल। तो बेसिक डिटेल आपने कंप्लीट कर लिया अपना, ठीक है। अगर आपने नहीं किया है तो क्लिक here पे करके और उसे आप कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद आपका एग्रीमेंट साइन होता है, एग्रीमेंट अगर आपने साइन कर लिया है तो ओके, नहीं किया है ये राइट हो जाएगा, अगर नहीं किया है तो क्लिक here पे जाके आप यहाँ से अपना एग्रीमेंट साइन कर सकते हैं। उसके बाद आपकी मैंडेटरी ट्रेनिंग है सीआरएम इंट्रोडक्शन ट्रेनिंग, जिसको कि आपने कंप्लीट करना है और साथ साथ इसमें आपको क्विज भी दिए गए हैं, वो क्विज आपको कंप्लीट करने हैं। उसके बाद आपकी जीएसटी एंड टैक्स की ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है, यूटिलिटी ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है, loan and insurance training complete करनी है, web and digital marketing training complete करनी है एंड लीड जनरेशन ट्रेनिंग। तो ये आठों स्टेप्स जब आप कंप्लीट कर लेते हैं अपना, तो आपको आपके सीआरएम पोर्टल को यूज करने का एक्सेस मिल जाता है, जिसके बाद आप अपना सीआरएम पोर्टल यूज कर पाते हैं प्रॉपरली। तो आपको जैसे सीआरएम पोर्टल के होम पेज पे जाना है तो आपको होम पे क्लिक करना होगा। आप होम पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप होम पेज पे सीआरएम पोर्टल के आ जाते हैं। अब इसमें सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो भी सर्विसेज हमने आपको सीआरएम पोर्टल पे दी हुई हैं, हमारी जो 200 प्लस सर्विसेज हैं, जिसमें हमारी जीएसटी एंड टैक्सेशन की सर्विसेज हैं, यूटिलिटी सर्विसेज हैं, इंश्योरेंस सर्विसेज हैं, लोन सर्विसेज हैं, माइक्रो एटीएम सर्विस हैं, वेब सर्विसेज हैं, इसके साथ साथ जी टू सी सर्विसेज हैं और ट्रैवल सर्विसेज हैं। तो ये सारे सर्विसेज आपको हमारे इस सीआरएम पोर्टल पर ही प्रोवाइड किए जाते हैं। तो मैं एक एक करके आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से कौन-कौन सी सर्विसेज को आप यूज कर सकते हैं। सबसे पहली चीज जो मैं आपको यहाँ पे जानकारी प्रोवाइड कराने वाला हूं वो है कि आपकी जो डिटेल्स हैं वो आप कहाँ पे देख सकते हैं। तो पहले आपको यहाँ पे मिलता है option my detail. My details पे जब आप जाते हैं, ओपन करते हैं, तो यहाँ आपको आपका प्रोफाइल मिल जाता है। प्रोफाइल यानी जो आपने बेसिक डिटेल फिल किया है वो बेसिक डिटेल आपको यहाँ पे शो हो जाता है आपकी प्रोफाइल, कि आपने नाम एंटर जो किया है, अपना मोबाइल नंबर जो डाला है, अपनी ईमेल आईडी जो डाली है, इसके साथ साथ आपने जो अपना आधार नंबर, पैन नंबर डाला है, आपने अपना GST number डाला है, लाइसेंस नेम में क्या आपने एंटर किया है, आपने टोटल कितना अमाउंट पे किया है हमें, आपका होम एड्रेस, आपका शॉप एड्रेस, तो ये सारी चीजें जो हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आता है एग्रीमेंट। तो यहाँ से आप अपना एग्रीमेंट साइन करते हैं। एग्रीमेंट आप जब तभी साइन करते हैं जब आप अपना पहले बेसिक इंफॉर्मेशन फिल कर देते हैं। तो बेसिक इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद जो आपने एग्रीमेंट साइन किया हुआ है वो एग्रीमेंट आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके बाद तीसरा ऑप्शन है शेड्यूल ट्रेनिंग। तो यहाँ से आप अपने ट्रेनिंग शेड्यूल कर सकते हैं। ट्रेनिंग जो आप शेड्यूल करते हैं यहाँ से अपनी, वो ट्रेनिंग्स आपकी हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेजेस में आपको प्रोवाइड की जाती हैं। ठीक है, जैसे आप ट्रेनिंग शेड्यूल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको सबसे पहले दो लैंग्वेज मिल जाएंगे, इंग्लिश और हिंदी। तो आपको जिस भी लैंग्वेज में ट्रेनिंग ज्वाइन करनी है वो लैंग्वेज आप यहाँ से पहले चूज कर लेंगे।
उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आता है, जैसे यहाँ आ रहा है ट्रेनिंग इन हिंदी या ट्रेनिंग इन इंग्लिश का। तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पूरे ट्रेनिंग के डेज, टोटल हमारी जो ट्रेनिंग्स हैं अभी वो 22 ट्रेनिंग्स हैं जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। जिसमें से अभी हमने सिर्फ आपकी जो मैंडेटरी ट्रेनिंग्स रखी हैं वो हमने फाइव ट्रेनिंग्स ही आपकी मैंडेटरी, सिक्स ट्रेनिंग्स ही आपकी मैंडेटरी रखी हैं। उसके अलावा जो अदर ट्रेनिंग्स है वो ऑप्शनल है, तो आप लेकिन उन्हें भी, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप उन्हें भी लें, क्योंकि जब आप ट्रेनिंग्स कंप्लीट करेंगे अपनी, तभी आप जो है वो जीएसटी सुविधा केंद्र के बारे में प्रॉपरली आप लोगों को बता पाएँगे और अपने काम को समझा पाएँगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारी 22 ट्रेनिंग है, उनके ट्रेनिंग डेज, उनके ट्रेनिंग टॉपिक्स, उनका लाइव रजिस्ट्रेशन लिंक आपको यहाँ पे मिलता है, जहाँ से आप अपना लाइव रजिस्ट्रेशन ट्रेनिंग के लिए कर सकते हैं। उसके लिए आपको लाइव रजिस्ट्रेशन वाले टैब पे जैसे आप क्लिक करते हैं रजिस्ट्रेशन पे, यहाँ पर आपको एक लाइव रजिस्ट्रेशन लिंक मिल जाता है, जहाँ से आप सबसे पहले तो अपने जो डेज हैं, जो शेड्यूल दिया रहता है, वो शेड्यूल आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your choice. उसके बाद आपको ये रिक्वायर्ड डिटेल्स फिल करनी होती है, जिसमें आपका first name, last name, email address आपको फिल करना होता है। फिर आपको ज्वाइन वेबिनार इन प्रोग्रेस पे क्लिक करना है। तो जब आप ये क्लिक करते हैं, आपकी ट्रेनिंग रजिस्टर्ड हो जाएगी और आपके दिए गए ईमेल आईडी पर आपको एक नोटिफिकेशन चला जाएगा, जहाँ से कि आप जब ट्रेनिंग ज्वाइन करने का डे आएगा आपका, तो उस दिन आप यहाँ से अपनी ट्रेनिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। उसका एक रिमाइंडर आपको 30 मिनट पहले देती है वेबिनार कि आप यहाँ से अपनी ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर आपने ट्रेनिंग ज्वाइन, लाइव ट्रेनिंग आप नहीं ले सकते किसी रीजन से कि आपके पास वर्क है या आप फ्री नहीं है लाइव ट्रेनिंग लेने के लिए, तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आपको वीडियोस का दिया गया है कि आप ऑफलाइन वीडियो देख सकते हैं, जहाँ पर कि आपको ऑफलाइन वीडियो में ट्रेनिंग प्रोवाइड की गई है। इसके बाद लास्ट है आपका क्विज। ट्रेनिंग क्विज के अंदर जो है आपको यहाँ पे क्विज प्रोवाइड किए जाते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस रहते हैं, आपको वो पास करना जरूरी है जब आप ऑफलाइन वीडियो देखते हैं तो। तो इस तरीके से आप अपनी ट्रेनिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। जो आपकी ट्रेनिंग्स हैं वो यहाँ पे आप कंप्लीट कर सकते हैं और उसके बाद आप अच्छे से काम कर सकते हैं। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं होम पे।
अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना वॉलेट किस तरीके से रिचार्ज कर सकते हैं, ठीक है। वॉलेट बैलेंस तो आप यहाँ देख पा रहे हैं अपना, लेकिन आप वॉलेट रिचार्ज कैसे कर सकते हैं इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। वॉलेट रिचार्ज करने के लिए आपके सीआरएम पोर्टल के ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलता है my wallet. यहाँ पे आप देख रहे हैं my account आपको दिख रहा है, इस my account में आपको एक ऑप्शन मिलता है my wallet. तो जब आप my wallet पर क्लिक करते हैं, my wallet पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले एक वर्चुअल अकाउंट नंबर आपको शो होता है, जिसमें कि आप नेट बैंकिंग यूज करते हुए एनईएफटी या आईएमपीएस के माध्यम से आप बैलेंस ऐड कर सकते हैं। जो आपको वर्चुअल अकाउंट नंबर मिला है आपके पोर्टल पे, क्योंकि हर पोर्टल का यूनिक वर्चुअल अकाउंट है, तो जो वर्चुअल अकाउंट आपको मिला है पोर्टल पे, उस वर्चुअल अकाउंट को आप एज ए बेनिफिशियरी अपने नेट बैंकिंग में ऐड करेंगे और उसके बाद आप उसमें बैलेंस ऐड करके और अपना वॉलेट रिचार्ज कर सकते हैं, ठीक है। या आप दूसरा ऑप्शन और इजी ऑप्शन यूज कर सकते हैं, ये है आपका क्यूआर कोड स्कैनर। जो आपको क्यूआर कोड आपके पोर्टल पे मिला हुआ है उसे आप अपने बैंक यूपीआई ऐप से या फोन पे पेटीएम ऐप के थ्रू स्कैन करके और डायरेक्टली वॉलेट को रिचार्ज कर सकते हैं। जब आप वॉलेट रिचार्ज अपना कर लें तो वॉलेट रिचार्ज करने के बाद एक बार यहाँ से अपना जो पोर्टल है उसको रिफ्रेश जरूर कर लें, ताकि जो आपका बैलेंस है आपके वॉलेट में अपडेटेड वो बैलेंस आपको यहाँ पे मिल जाए। इसमें यहाँ पे आपको एक ऑप्शन और दिया गया है जो कि है transfer wallet money to account का है। Transfer wallet money to account पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है कि आप अपना वॉलेट का पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। इसके लिए जब आप क्लिक करते हैं transfer wallet money to account पे, तो आपको एक पॉपअप आता है allow to access your location. तो आपको लोकेशन को अलाउ कर देना है। लोकेशन अलाउ कर देने के बाद आप यहाँ पे सेलेक्ट पेमेंट मोड पे जाएँगे। आप आईएमपीएस से बैलेंस ट्रांसफर करना चाहते हैं या एनईएफटी से बैलेंस ट्रांसफर करना चाहते हैं, वो मोड आप चूज करेंगे। फिर जो आपकी वॉलेट में बैलेंस अवेलेबल है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे। Then आप सबमिट पे क्लिक करके कंफर्म करेंगे। तो जैसे आप कंफर्म करेंगे आपका जो पैसा होगा वो आपके वॉलेट से अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। आईएमपीएस में आपका इंस्टेंट वॉलेट आपका पैसा ट्रांसफर हो जाता है अकाउंट में। एनईएफटी करते हैं तो उसमें आपका मैक्सिमम टू आवर्स का टाइम लगता है वॉलेट का पैसा अकाउंट में ट्रांसफर होने में, ठीक है। अब इसमें कुछ मैंडेटरी चीजें हैं जो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले जो आपका वॉलेट बैलेंस है वो आप एक दिन में मैक्सिमम फोर्टी थाउजेंड रुपीज ही ट्रांसफर कर सकते हैं अपने वॉलेट से अपने अकाउंट में। सर्विस चार्ज जो लगता है पर ट्रांजेक्शन, अगर आप आईएमपीएस मोड यूज कर रहे हैं तो पर ट्रांजेक्शन आपको छह रुपए पे करना है, और अगर आप एनईएफटी यूज कर रहे हैं तो पर ट्रांजेक्शन आपको तीन रुपए पे करना है। ठीक है, तो पर ट्रांजेक्शन का मतलब है वो कितने भी अमाउंट की हो सकती है, चाहे वो दो हजार की है, पांच हजार की है, आठ हजार की है, दस हजार की है या पूरे चालीस हजार की है। तो पर ट्रांजेक्शन आपको आईएमपीएस पे छह रुपए पे करना होगा, एनईएफटी पे आपको तीन रुपए पे करना होगा। अकाउंट डिटेल्स आप फर्स्ट टाइम तो खुद से अपडेट कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट टाइम के बाद अगर आपको अपने अकाउंट डिटेल में कोई चेंजेस कराना है कि आपको मान लीजिए अपना अकाउंट नंबर बदलवाना है, तो फिर उसके लिए आपको हमारी जो सपोर्ट टीम है या आपके आरएम है या एसआरएम है, उनके थ्रू आपको कांटेक्ट करना होगा, जो आपकी हेल्प करेंगे आपके अकाउंट डिटेल को चेंज करने में, क्योंकि उसके लिए आपको एक हमें अपना अकाउंट प्रूफ देना होगा, या तो आप उसमें अपना कैंसिल चेक प्रोवाइड करा सकते हैं, या अपना पासबुक की कॉपी प्रोवाइड करा सकते हैं, या अपना बैंक स्टेटमेंट की कॉपी प्रोवाइड करा सकते हैं, जिसमें आपकी पूरी अकाउंट डिटेल, आपका बैंक, आपका नाम, बैंक का नाम, अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, ये सारी चीजें अवेलेबल हों। तो हमारी जो टीम है बैकएंड टीम, वो आपका जो अकाउंट डिटेल है उसको फिर चेंज कर देगी। तो इस तरीके से आप अपना वॉलेट रिचार्ज कर पाएंगे और साथ-साथ आप अपना वॉलेट का पैसा अकाउंट में भी ट्रांसफर कर पाएंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो हमारा है यूटिलिटी केवाईसी। यूटिलिटी पोर्टल आपको प्रोवाइड किया गया है हमारे द्वारा, जिसमें आप बैलेंस मतलब बिल पेमेंट, रिचार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, पैन कार्ड बना सकते हैं, Aadhaar enable payment system service को यूज कर सकते हैं, यानी एईपीएस आधार से पैसा विड्रॉल कर सकते हैं, है ना। तो ये सारे काम आप वहां से कर सकते हैं। ये कर, कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए हमारी डे सिक्स की ट्रेनिंग होती है यूटिलिटी सर्विसेज की, वो ट्रेनिंग आपको ज्वाइन करना पड़ेगा और उस ट्रेनिंग को ज्वाइन करने के बाद आप वहां पे ये सारी चीजों की जानकारी ले सकते हैं। लेकिन सबसे पहली चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो हमारी यूटिलिटी पोर्टल है उसको यूज करने से पहले आपको यूटिलिटी पोर्टल की केवाईसी करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। यूटिलिटी पोर्टल की केवाईसी आप कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको जानकारी प्रोवाइड कराना चाहूंगा यहाँ पे। तो यूटिलिटी पोर्टल की केवाईसी करने के लिए सबसे पहले आपको यूटिलिटी न्यू पे क्लिक करना होगा।
अब जब फर्स्ट टाइम आप अपना जो पोर्टल है उसे आप क्लिक करते हैं अगर, तो उसमें आपको सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो कि आपको यहाँ पे एंटर करना जरूरी है। ठीक है, सबसे पहली चीज आपका स्टेप वन क्या है कि आपको यूटिलिटी न्यू पे क्लिक करना होगा, जैसे हमने अभी यहाँ पे यूटिलिटी न्यू पे क्लिक किया। उसके बाद सेकंड आपका जो टैब है इसमें आपका एक पेज खुलता है, service activation page. Service activation page में आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन डालनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होता है, जो कि आपका आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है। मोबाइल नंबर जो आप यहाँ पे एंटर करेंगे, वो यहाँ पे जो आप मोबाइल नंबर एंटर करेंगे वो मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। उसके बाद आपको ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करनी होगी। ईमेल आईडी एंटर करने के बाद आपको स्टोर नेम या कॉन्टैक्ट नेम लिखने का ऑप्शन आएगा। तो स्टोर नेम अगर आ रहा है तो अपनी शॉप का नाम डाल सकते हैं, अपना नाम डाल सकते हैं, लेकिन अगर कॉन्टैक्ट नेम आ रहा है तो फिर आपको वहां पे अपना नाम एंटर करना होगा। इसके बाद आपका आता है स्टोर टाइप। स्टोर टाइप में आपको सर्विसेज सेलेक्ट करना है। तो ये डिटेल्स जब आप सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, एक पॉपअप आएगा नो your location का, तो इसको आपने अलाउ कर देना है। लोकेशन आपको क्या करनी है, अलाउ कर देनी है। लोकेशन अलाउ कर देने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी मिलेगा। वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे। ओटीपी डालने के बाद आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे। जब आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देते हैं, इसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे आता है, यानी एक एरर मैसेज आपको दिखेगा, hash hundred please contact help desk. Hash hundred please contact help desk का एरर आपको मिलता है। ठीक है, ये एरर मैसेज जो आप देख रहे हैं, इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी केवाईसी में। जस्ट आपको क्या करना होगा, जो आपने पेज पे अपना रजिस्ट्रेशन किया था उस पेज को कट कर देना है। पेज को कट कर देने के बाद आपको अगेन फिर से यूटिलिटी न्यू पे क्लिक करना होगा। तो जैसे आप फिर से यूटिलिटी न्यू पे क्लिक करेंगे, यूटिलिटी न्यू पे क्लिक करने के बाद आपको एक केवाईसी डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट में आपको क्या अपलोड करना है, तो केवाईसी डॉक्यूमेंट में आपको अपना मास्क ई आधार अपलोड करना है। मास्क ई आधार आप डाउनलोड कैसे करेंगे, तो उसका एक लिंक आपको यहाँ पे मिलता है।
H T T P S E Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in. तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, एक इस तरीके से आपके पास पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको सबसे पहले अपना 12 डिजिट का आधार नंबर डालना है। फिर आपको I want a mask Aadhaar को सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद एक कैप्चा वेरिफिकेशन कोड आपको मिलता है, वो कैप्चा वेरिफिकेशन कोड आपको डालना है और उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो जैसे आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, उस मोबाइल नंबर पे आपको एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आप एंटर करके अपना मास्क आधार डाउनलोड कर लेंगे और मास्क आधार को डाउनलोड करने के बाद उसका एक प्रिंट आउट निकालेंगे, ठीक है। प्रिंटर से आप उसका एक प्रिंट आउट निकालेंगे। प्रिंट आउट निकालने के बाद उस पर अपने सिग्नेचर करेंगे। प्रिंट आउट निकालने के बाद उस पर अपने एक सिग्नेचर करेंगे और सिग्नेचर करने के बाद उसको स्कैन करके और फिर अपलोड कर देंगे। आपको एक चीज ध्यान रखना होगा कि फोटो जो है वो आपके मास्क आधार पे क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आपकी जो फाइल है वो जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी या पीडीएफ फॉर्मेट में होनी चाहिए। और आपकी जो जो आपकी फाइल है मास्क की आधार है आपका, उस पे आपका जो साइज है वो 1.5 एमबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि 1.5 एमबी से ज्यादा रहेगा तो फिर वो अपलोड नहीं हो पाएगा, तो वो 1.5 एमबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो जैसे आप अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे, डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद एक स्क्रीनिंग प्रोसेस चलेगा, आपको वो पोर्टल पे दिखेगा भी स्क्रीनिंग। 2 टू 3 आवर्स के अंदर में आपकी केवाईसी डन हो जाएगी, जिसके बाद आप अपना यूटिलिटी पोर्टल को प्रॉपरली यूज कर पाएंगे। यूटिलिटी पोर्टल को आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपका है नेक्स्ट यहाँ पे ट्रैवल। ट्रैवल जहाँ पे कि आप अपनी बुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे क्या क्या चीजें बुकिंग कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप बस की बुकिंग कर सकते हैं, होटल बुकिंग कर सकते हैं और साथ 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 ही साथ आप फ्लाइट बुकिंग कर सकते हैं। बस बुकिंग आप कर सकते हैं, उसके लिए आपको बस का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद लीविंग फ्रॉम यानी कहाँ से आपको बस लेनी है, और सेलेक्ट डेस्टिनेशन कहाँ तक की आपको बस लेनी है। फिर आपको डिपार्चर डेट सूट सेलेक्ट करना होगा, फिर आप सर्च पे क्लिक करेंगे।
जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो जो भी अवेलेबल बस होंगी और उनके ट्रैवल कंपनी होंगे, ठीक है, ट्रैवल एजेंसी जिसको बोला जाता है, तो उनके नाम आपको मिल जाएँगे, ठीक है। डिपार्चर टाइम यानी कि कब वो बस जाएगी, अराइवल टाइम यानी जहाँ पे कस्टमर को जाना है वहाँ कब पहुंचेगी, सीट्स कितने अवेलेबल हैं और फेयर कितना है, ये आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। इसके साथ साथ आपको कैंसिलेशन पॉलिसी भी शो हो जाएगी। अगर आप कैंसिलेशन पॉलिसी पे क्लिक करेंगे तो कैंसिलेशन पॉलिसी भी आप कस्टमर को बता सकते हैं कि अगर वो अपना टिकट कैंसिल कराना कराएगा बाद में तो फिर उनको किस हिसाब से पे करना होगा, यानी उनके जो कैंसिलेशन चार्जेस हैं वो कितने कटेंगे और कितना उनको रिफंड मिलेगा। इसके बाद आप बुक नाउ पे क्लिक करेंगे। बुक नाउ पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको सीट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप जैसे सीट सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे पैसेंजर की डिटेल एंटर करनी होगी। एक बार में आप मैक्सिमम छह सीट आप बुक कर सकते हैं, यानी एक बार में आप छह लोगों की बुकिंग एक साथ कर सकते हैं। यानी किसी की फैमिली है, वो पूरी फैमिली लेके जा रहे हैं और फैमिली में पाँच छह लोग हैं, तो आप उनकी एक साथ में ही एक ही बार में बुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। उनके लिए, उसके लिए आपको छह सीट सेलेक्ट करने होंगे यहाँ पे। उसके बाद आपको टाइटल सेलेक्ट करना होगा, ठीक है, फिर उनका नेम, एज एंटर करना होगा, जेंडर चूज करना होगा, फिर मोबाइल नंबर उनका आपको एंटर करना होगा, ईमेल आईडी आपको एंटर करनी होगी और उनका एड्रेस जहाँ पे वो जा रहे हैं वो एड्रेस आपको लिखना होगा, बोर्डिंग पॉइंट क्या है वो आपको डालना होगा, ड्रॉपिंग पॉइंट क्या है वो आपको डालना होगा और फिर आईडी नंबर उनका एंटर करना होगा सेलेक्ट करके कि वो अपना आधार नंबर एंटर करवा रहे हैं या पैन नंबर एंटर करवा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप बुक नाउ पे क्लिक करेंगे। बुक नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक पॉपअप आएगा डिटेल, जिसमें आपको बुक पे क्लिक करना होगा। जैसे आप बुक पे क्लिक करेंगे आपकी बुकिंग हो जाएगी कंप्लीट और फिर आप कस्टमर को उनका जो टिकट है वो प्रिंट आउट करके दे सकते हैं। आप टिकट कैसे प्रिंट आउट करके देंगे ये मैं आपको अभी बता दे बता दूँगा। इसी तरीके से आप यहाँ पे होटल बुक कर सकते हैं। होटल बुक करने के लिए आपको होटल पे क्लिक करना होगा।
होटल पे क्लिक करने के बाद आप सबसे पहले सिटी या डिस्ट्रिक्ट का नाम डालेंगे जहाँ पे आपको होटल बुक करनी है कस्टमर की। फिर आपको चेक इन डेट और चेकआउट डेट चूज करना होगा। रूम्स कितने चाहिए उनको, तो एक बार में मैक्सिमम फोर रूम्स आप जो है वो बुक कर सकते हैं और एक रूम में आप मैक्सिमम चार एडल्ट्स बुक कर सकते हैं और दो चिल्ड्रन। ठीक है, फिर आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो जैसे आप सर्च पे क्लिक करते हैं यहाँ से जितनी भी होटल की लिस्ट होगी वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। ये थोड़ा सा सर्चिंग में टाइम ले रहा है, तो जैसे हमारे पास लिस्ट आएगी मैं आपको फिर आगे प्रोसेस बताऊँगा यहाँ पे। अब आप यहाँ देखेंगे कि जो लिस्ट है वो होटल्स की आपको यहाँ पे इस तरीके से मिल जाएगी। अब इसमें आप स्टार रेटिंग के अकॉर्डिंग सर्च कर सकते हैं कि आपको वन स्टार होटल बुक करना है या फाइव स्टार करना है या थ्री स्टार करना है, टू स्टार करना है। जो भी आपको होटल यहाँ पे बुक करना है उसके लिए आप यहाँ से स्टार रेटिंग के अकॉर्डिंग फिल्टर कर सकते हैं। वही उसी स्टार के आपको जो यहाँ पे होटल है वो दिखेगी। अब जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे थ्री स्टार करते हैं, तो थ्री स्टार अगर मैं हम यहाँ पे टिक कर लेते हैं तो यहाँ पे जो हमारे पास होटल आएँगे वो थ्री स्टार की ही सिर्फ शो होंगे।
आप बुक पे क्लिक करेंगे। बुक पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे जो डिटेल्स हैं वो आ जाएगी होटल की। फिर आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ कैंसिल पॉलिसी का, तो आप वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे बुक नाउ पे क्लिक करना है। बुक नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको कस्टमर के पर्सनल इंफॉर्मेशन जैसे उनका first name, last name, age और पैन कार्ड नंबर एंटर करना होगा। फिर आप टर्म्स एंड कंडीशन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप बिलिंग एड्रेस पे क्लिक करेंगे। तो जब आप बिलिंग एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो आपको कस्टमर का एड्रेस डालना होगा, बिलिंग एड्रेस, और फिर लास्ट में आपका पेमेंट ऑप्शन है जहां पे आपको पेमेंट करना होगा। तो ये जो आपका पेमेंट होगा वो आपके वॉलेट से ही डिडक्शन होगा और उसके लिए आपको वॉलेट को अपना रिचार्ज रखना जरूरी होगा। तो इस तरीके से आप होटल बुकिंग कर सकते हैं और बस बुकिंग कर सकते हैं। सेम यही प्रोसेस यहाँ पे हमारा फ्लाइट का है, जहां से कि आप फ्लाइट बुकिंग कर सकते हैं। इसके लिए आपको फ्लाइट पे क्लिक करना होगा। वन वे फ्लाइट बुक करनी है, राउंड ट्रिप फ्लाइट बुक करनी है आपको, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे पहले, ठीक है। उसके बाद लीविंग फ्रॉम, कहाँ से आपको फ्लाइट लेनी है, यानी कि जो आपके पास पैसेंजर आए कस्टमर, उनको कहाँ से फ्लाइट लेनी है और फिर कहाँ तक की फ्लाइट उनको लेनी है। डिपार्चर, किस डेट की फ्लाइट बुक करनी है और एडल्ट्स कितने हैं, तो मैक्सिमम फाइव एडल्ट्स आप एक बार में बुक कर सकते हैं एक टिकट पे, फाइव चिल्ड्रंस और फाइव इन्फेंट्स। इसके बाद जब आप यहाँ पे पैसेंजर का काउंट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप सर्च फ्लाइट पे जाएँगे और फ्लाइट की लिस्ट आपके पास आ जाएगी, तो आप यहाँ पे इनको फ्लाइट नेम के अकॉर्डिंग फिल्टर भी कर सकते हैं। अगर आपको सिर्फ स्पाइस जेट की फ्लाइट बुक करनी है तो आप देखेंगे स्पाइस जेट की ही फ्लाइट आपको शो होगी, ठीक है। या आपको इंडिगो की फ्लाइट अगर बुक करनी है तो सिर्फ आपको यहाँ पे इंडिगो की फ्लाइट्स ही शो होंगी, ठीक है। डिपार्चर फ्रॉम यानी किस टाइम की अराइवल टाइम, ये इस तरीके से आप यहाँ पे फिल्टर्ड कर सकते हैं। उसके बाद आप बुक पे क्लिक करेंगे। बुक पर क्लिक करने के बाद जैसे आप बुक पे क्लिक करते हैं, बुक पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे कस्टमर की पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करने का ऑप्शन आएगा। उनका नाम, first name, last name, date of birth आप यहाँ पे एंटर करेंगे। फिर मील प्रेफरेंस, क्योंकि कई बार क्या होता है कि as per the flight Covid nineteen situation की वजह से कई सारे फ्लाइट्स अभी मील प्रोवाइड नहीं करा रहे हैं, या कुछ फ्लाइट्स की गाइडलाइंस ये होती है कि जो फ्लाइट का ड्यूरेशन टू आवर से कम है उसमें मील्स वो प्रोवाइड नहीं कराते हैं, तो उसमें आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिल सकता है मील का। इसके बाद बैगेज में आपको बता देता हूँ, तो बैगेज में जो एज पर द रूल है फ्लाइट्स के कि आप 15 केजी जो लगेज है, 15 केजी तक का लगेज तो आप ले जा सकते हैं केबिन में उनके साथ उनके, और 7 केजी के हैंडबैग्स जो है वो अपने साथ आप रख सकते हैं फ्लाइट में। तो इस तरीके से आप जो है फ्री टोटल जो आप लेके जा सकते हैं अपने साथ जो लगेज है वो आपका टोटल 21 केजी जो है लगेज आप अपने साथ फ्री, 22 केजी आप अपने साथ फ्री ले जा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर उससे एडिशनल है तो फिर उसके अकॉर्डिंग ये चार्जेस लगते हैं। यहाँ पे कस्टमर का ईमेल एड्रेस, उनका फोन नंबर आप डालेंगे, फिर बिलिंग एड्रेस पे जाएँगे, यहाँ आप उनका बिलिंग एड्रेस एंटर करेंगे और पेमेंट करेंगे अपने वॉलेट से आप। तो वो आपका वॉलेट से पेमेंट करने के बाद वो पेमेंट आपकी सक्सेस हो जाएगी और फिर आपका टिकट यहाँ पे बुक हो जाएगा।
अब जो आप ये flight booking, bus booking and hotel booking कर रहे हैं, इनका मैं आपको कमीशन के बारे में बता देता हूँ। तो जैसे आप बस बुकिंग कर रहे हैं तो बस बुकिंग पे आपको पर बुकिंग यानी कि जो फेयर कॉस्ट है आपका पर बुकिंग का, उसका आपको फेयर कॉस्ट का तीन परसेंट कमीशन मिलता है। यानी सौ रुपए की अगर आप कोई बस बुक कर रहे हैं तो तीन रुपए कमीशन आपको मिलता है। इस तरीके से आपको कमीशन मिलता है। लेकिन आपका जो फ्लाइट है और होटल है उस पर आपका फिक्स कमीशन है। अगर आप फ्लाइट बुकिंग कर रहे हैं तो उस पर आपको सौ रुपए का कमीशन मिलता है और अगर आप होटल बुकिंग कर रहे हैं तो उस पर भी आपको सौ रुपए का ही कमीशन मिलता है, जिसमें से आपका फाइव रुपीज का टीडीएस चार्ज होकर के टोटल नाइन्टी फाइव रुपीज आपके वॉलेट में मिलते हैं आपको। इसके अलावा जो भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं, आप फ्लाइट बुकिंग की या बस बुकिंग की या होटल बुकिंग की, तो उसके लिए एक यूटिलिटी सर्विसेज का टैब यहाँ पे आपको मिला हुआ है। जब आप यूटिलिटी सर्विसेज के टैब पे जाते हैं तो यहाँ पर आपको बुकिंग्स का ऑप्शन जो है वो दिया गया है, जहाँ से आप bus booking list, flight booking details, hotel booking list, ये आप क्लिक करते हैं अगर, तो यहाँ पर आपको सारे ट्रांजेक्शन आपकी दिख जाती हैं। ऐसे ही इसमें आपको यूटिलिटी ट्रांजेक्शन्स भी दिख जाती हैं। अगर आप यूटिलिटी पोर्टल यूज कर रहे हैं तो उसमें जो भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं वो सारी ट्रांजेक्शन आपको यूटिलिटी ट्रांजेक्शन के अंदर मिलती हैं। यूटिलिटी ट्रांजेक्शन पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप ट्रांजेक्शन सारी देख सकते हैं अपनी, और इसमें आपको कमीशन चार्ट का भी ऑप्शन दिया गया है, जहाँ से कि यूटिलिटी में बिल पेमेंट रिचार्जेस पे कितना कमीशन आपको मिलता है किस सर्विस पे, उसका कमीशन लिस्ट आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। इसके बाद हम बात करते हैं जीएसटी एंड टैक्सेशन की सर्विसेज की। जीएसटी एंड टैक्सेशन की सर्विसेज कैसे काम करती है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। पहले तो जीएसटी एंड टैक्सेशन की जो सर्विसेज है हमारी, इसमें सबसे पहले आपके पास कस्टमर आता है जो आपसे सर्विसेज ले रहा है। जैसे मान लीजिए कस्टमर आपसे कोई भी इनमें से सर्विस ले रहा है जीएसटी टैक्सेशन की, जैसे यहाँ पे हमारा अकाउंट है, ऑडिट है, company formation, DSC, e-way bill, FSSAI, GST, IC, ITR, MSME, तो ये जितनी भी हमारी टैक्सेशन की सर्विसेज है, कोई भी सर्विस अगर कस्टमर आपसे ले रहा है तो सबसे पहले आपकी वहाँ पे क्या ड्यूटी बनती है कि कस्टमर को सर्विस के बारे में बताना कि आपके पास सर्विस अवेलेबल है, उसमें कितने चार्जेस लगेंगे, क्या-क्या document की रिक्वायरमेंट है, ये सब चीजें आप कस्टमर को पहले बताएँगे। कस्टमर को जब आप ये सारी चीजें बता देते हैं, उसके बाद आप कस्टमर से सर्विस का अमाउंट लेंगे और उनसे उनसे आप कस्टमर से सर्विस के सारे डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करेंगे। डॉक्यूमेंट्स जब आप आप उनसे ले लेते हैं, अमाउंट आप उनसे ले लेते हैं, तब उसके बाद आप अपने सीआरएम पोर्टल से सर्विस का एक ऑर्डर प्लेस करेंगे। ऑर्डर परचेस कैसे करते हैं आप, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ऑर्डर परचेस करने के लिए जीएसटी एंड टैक्सेशन सर्विसेज पे जब आप जाएँगे और इसमें से कोई भी आप सर्विस ले रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप जीएसटी की सर्विस आपको ऑर्डर करनी है, तो जीएसटी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप जीएसटी पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको जीएसटी के रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं हमारी, वो सबके लिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाती है। ठीक है, अब इसमें जैसे मान लीजिए आपको GST Registration की सर्विस है वो आपको ऑर्डर करनी है, तो GST Registration की सर्विस आपको यहाँ पे मिल जाएगी, वो आप ढूंढ सकते हैं। जैसे ये है हमारी GST registration in regular scheme for proprietor LP partnership private limited. ठीक, ये आपने ऑर्डर आपको मिल गया। इसका प्राइस कितना है, चार सौ रुपए प्लस अठारह परसेंट जीएसटी, यानी चार सौ बहत्तर रुपए। तो ये सेलिंग, अब इसमें देखिए दो तरीके के अमाउंट आपको दिख रहे हैं, एक पे क्रॉस लगा हुआ है और एक नॉर्मल है। तो जिस पे क्रॉस लगा हुआ है वो आपका सेलिंग अमाउंट है, यानी वो कस्टमर के लिए है, और जो ये नॉर्मली आपको लिखा हुआ है ये आपका परचेसिंग अमाउंट है, यानी कि ये जीएसके के लिए है। ठीक है, अब हम ऐसा क्यों करते हैं इसके बारे में बता देता हूं मैं, क्योंकि हमने आपको एक कमीशन प्रोवाइड किया किया है, यानी कि हमने आपको ये बोला है कि आप जो भी सर्विसेज यूज करेंगे उस पर आपको कमीशन मिलेगा। तो हमारा GST Registration का सेलिंग प्राइस है चार सौ रुपए प्लस अठारह परसेंट जीएसटी है, चार सौ बहत्तर रुपए। तो हम उसमें आपको फिफ्टी परसेंट कमीशन देते हैं। तो फिफ्टी परसेंट कमीशन कितना हो गया, फोर हंड्रेड का टू हंड्रेड। तो आपका परचेसिंग प्राइस कितना हो गया, two hundred rupees plus eighteen percent GST, यानी टू थर्टी सिक्स रुपीज। तो कस्टमर को तो आपने चार सौ बहत्तर रुपए में बेचा, लेकिन हमसे आपने कितने में खरीदा, सिर्फ दो सौ छत्तीस रुपए में। तो इसलिए आपका वो फिफ्टी परसेंट कमीशन हो गया। तो इसी तरीके से हमारी जितनी भी सर्विसेज हैं ये टैक्सेशन और जीएसटी की, इसमें आप ये देख सकते हैं आपको ऐसे ही अमाउंट मिलता है। तो कमीशन रेट सब पे अलग अलग है, किसी पे आपको फिफ्टी परसेंट मिलता है, किसी पे ट्वेंटी परसेंट मिलता है, किसी पे थर्टी परसेंट मिलता है। तो अकॉर्डिंगली टू that उनके प्राइस भी डिफाइंड है यहाँ पे। अब ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको सबसे पहले एड टू कार्ट बटन पे क्लिक करना होगा।
Add to cart button पे आपने क्लिक कर दिया। यहाँ पे ऐड टू कार्ट पर जब आप क्लिक कर देंगे, इसके बाद आपको जाना होगा व्यू कार्ट ऑप्शन पे। यहाँ पे आप देख रहे हैं व्यू कार्ट, आपको व्यू कार्ट पे जाना होगा। व्यू कार्ट पर जब आप चले जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको ऑर्डर प्लेस करने का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पर आप अपना कूपन अप्लाई कर सकते हैं। कूपन कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। आपके सीआरएम पोर्टल के होम पेज पे आपको एक टैब मिलता है जिसका नाम है माई कूपन। माई कूपन पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक कूपन कोड मिलता है। यहाँ पर आपको एक कूपन कोड मिलता है। इस कूपन कोड में आपका एक ही कूपन कोड रहता है जिसका कॉस्ट, जिसका आपको वैल्यू मिलती है हंड्रेड रुपीज की, और इसको आप वन फिफ्टी टाइम्स यूज कर सकते हैं। यानी आपको जैसे हमारी टीम से बोला गया होगा कि आपको 150 कूपन्स मिलेंगे, तो आपको 150 कूपन्स अलग-अलग कोड में नहीं मिलते हैं। कूपन का कोड एक ही होता है जिसको आप 150 टाइम्स यूज कर सकते हैं। और ये 150 टाइम्स जब आप ये कूपन कोड यूज करेंगे तो आपको पर सर्विस पे हंड्रेड रुपीज का ही डिस्काउंट मिलता है। यानी एक सर्विस पे आप एक बार ही कूपन यूज कर सकते हैं। एक बार कूपन यूज करने का मतलब यह है कि ऐसा नहीं कि आप GST Registration कर रहे हैं तो आपने एक GST Registration कर लिया तो आप उसके बाद दूसरा GST Registration पे कूपन नहीं यूज कर सकते। मतलब एक ऑर्डर आप कर रहे हैं तो पर ऑर्डर पे आप एक ही कूपन यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे आप ये ऑर्डर कर रहे हैं अभी, तो यहाँ पर आप एक ही बार कूपन को यूज कर पाएँगे। जैसे आपने कूपन कोड मान लीजिए कॉपी किया यहाँ पे और इसको यहाँ पे आपने पेस्ट करके अप्लाई कूपन कर दिया, तो ये कूपन कोड जो है आप इसे एक ही बार इस ऑर्डर पे यूज कर सकते हैं, यानी दूसरा कोई ऑप्शन आपको यहाँ कूपन यूज करने का नहीं मिलेगा। ठीक है, इसके बाद कूपन जो आप यूज कर ले रहे हैं यहाँ पे, इसके बाद आप जाएँगे proceed to checkout पे। प्रोसीड टू चेकआउट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट करना होता है। पेमेंट आपके वॉलेट से कटेगा, तो जब भी आप कोई सर्विस ऑर्डर परचेज कर रहे हैं तो पहले अपना वॉलेट रिचार्ज रखें और उसके बाद ही आप ऑर्डर प्लेस करें। ठीक है, कूपन के बारे में मैं आपको एक जानकारी और दे देता हूं कि जो कूपन आपको प्रोवाइड किए जाते हैं उन कूपन को आप सिर्फ जीएसटी एंड टैक्सेशन की सर्विस पे ही यूज कर सकते हैं। लेकिन उनमें भी एक कंडीशन ये है कि जीएसटी एंड टैक्स की जो सर्विस पे आप कूपन यूज कर रहे हैं उस सर्विस का प्राइस दो सौ रुपए या उससे ज्यादा होना चाहिए और गवर्नमेंट फीस पे आपका कूपन एप्लीकेबल नहीं होगा। तो आप अपने कूपन सिर्फ कहाँ यूज कर सकते हैं? आप अपने कूपन को सिर्फ जीएसटी एंड टैक्स की सर्विसेज में ही यूज कर सकते हैं। Utility service, insurance service, loan services पे आप।
ठीक है, तो आप कूपन को सिर्फ जीएसटी एंड टैक्स के सर्विस पे यूज कर सकते हैं, वो भी उन सर्विस पे जो कि दो सौ रुपए या उससे ज्यादा अमाउंट की है और उस पे गवर्नमेंट फीस एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है, आप यूटिलिटी सर्विस है, इंश्योरेंस लोन सर्विस है या माइक्रो एटीएम सर्विस है, ठीक है, तो इन पर आपके कूपन यूज नहीं होंगे, ये चीज आप ध्यान रखें। ठीक है, इसके बाद आप जैसे यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करेंगे, आपका एक ऑर्डर यहाँ पे प्लेस हो जाएगा। और आपके वॉलेट से जो अमाउंट है वो कट जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन क्या होता है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। जब आप ऑर्डर प्लेस कर देते हैं उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। डॉक्यूमेंट आप कैसे अपलोड करेंगे, तो उसके लिए आपको होम पे जाना होगा। होम पे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है my account के अंदर माई ऑर्डर्स का। ये my account के अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है माई ऑर्डर्स का। तो जैसे आप माई ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे, जो ऑर्डर आपने प्लेस किया है वो ऑर्डर की आपको यहाँ पे डिटेल मिल जाएगी। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना डॉक्यूमेंट अपलोड यहाँ पे आपको करना है। अब डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे कैसे अपलोड कर सकते हैं इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वो डॉक्यूमेंट आप हमेशा जिप फाइल में ही अपलोड करेंगे। अब आप जिप फाइल कैसे बना सकते हैं, तो इसके लिए मैं आपको जानकारी प्रोवाइड करा देता हूँ। जिप फाइल जो हमारी बनती है उसके लिए आपको सीआरएम पोर्टल के होम पेज पे आना होता है। सीआरएम पोर्टल के होम पेज पे जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक टैब मिलता है make zip file for upload. तो यहाँ पर आपको प्रोसेस दिया गया है कि कैसे आप जिप फाइल बना सकते हैं। इसमें आपको मैं एक जानकारी प्रोवाइड करा देता हूं अपने यहाँ से कि जो आप जिप फाइल बना सकते हैं वो बहुत ही ज्यादा इजी है। उसके लिए सबसे पहले अपना जो आपका लैपटॉप है या कंप्यूटर है उसके होम स्क्रीन पे आ जाइए, डेस्कटॉप के होम स्क्रीन पे। वहां पर एक सबसे पहले आप क्या करें, एक फोल्डर बना लें। जैसे यहाँ पे राइट क्लिक करके माउस का न्यू में जाकर के एक फोल्डर बना लें। अब उस फोल्डर में सारे डॉक्यूमेंट्स डाल दीजिए जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं। जैसे ये मैं, मैंने यहाँ पे एक फोल्डर देख रहे हैं एफएसएसआई का बनाया हुआ है और इसके अंदर सारे डॉक्यूमेंट्स डाले हुए हैं जो डॉक्यूमेंट्स मुझे भेजने हैं, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना होगा, जब आपने उस पर सारे डॉक्यूमेंट डाल दिए तो वापस से कर्सर इसी पे ले जाएँगे और सेंड टू में जाकर के कंप्रेस जिपर फोल्डर पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक कर देते हैं, ये आपकी जिप फाइल इस तरीके से बन के रेडी हो जाएगी और फिर आप इसे अपलोड के ऑप्शन पे जाकर के यहां से आप ब्राउज पे क्लिक करके और फिर जो जिप फाइल आपने बनाई है वो जिप फाइल सेलेक्ट करके और ओपन पे क्लिक करेंगे, जिप फाइल आपकी यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी। Then आपको अपलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अपलोड पे क्लिक कर देंगे, आपकी यहाँ पे जो फाइल है वो अपलोड हो जाएगी और ये फिर आपका डिटेल हमारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टीम के पास चला जाएगा। फिर हमारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टीम आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगी और आपके डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली जब वेरीफाई हो जाएंगे तो फिर आपका जो ऑर्डर है वो हमारे अकाउंट टीम के पास भेज दिया जाएगा। तो फिर हमारी अकाउंट टीम आपको एक ईटीए टाइम यहाँ पे मेंशन कर देगी, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कि एस्टिमेटेड टाइम कि कितने टाइम में आपका ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा। वो ईटीए टाइम आपको यहाँ पे दिखेगा और उस दिन तक में आपका ऑर्डर हमारी टीम की तरफ से कंप्लीट करके जो उसके रिलेटेड कंसर्न डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट का उसको भेज दिया जाएगा। फिर वहां से जैसे वो आपका अप्रूव होकर के आएगा आपको वो प्रोवाइड करा दिया जाएगा हमारी टीम के द्वारा। तो कोई भी सर्विस का जो ऑर्डर होता है आपका, उसके जो डॉक्यूमेंट की लिस्ट है, अब आपको किसी कस्टमर को डॉक्यूमेंट देने हैं तो वो डॉक्यूमेंट के लिए आपको ऑल सर्विसेज डॉक्यूमेंट पे जाना होगा। ऑल सर्विसेज डॉक्यूमेंट के टैब में आपको जितनी भी हमारी सर्विसेज होती हैं, जैसे जीएसटी सर्विस है, ठीक है, तो इसमें रिटर्न, रजिस्ट्रेशन, ईवे बिल, इन सभी के डॉक्यूमेंट लिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो डॉक्यूमेंट लिस्ट के लिए आप ऑल सर्विस डॉक्यूमेंट में जाकर के उस सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करके जिसके भी आपको डॉक्यूमेंट चाहिए और उसमें किस रिगार्डिंग चाहिए, जैसे मान लीजिए आईटीआर में सैलरीड पर्सन का आईटीआर फाइल करना है तो उसके लिए आप आईटीआर पे क्लिक करके फॉर सैलरीड पे क्लिक करेंगे तो जो भी उसके रिलेटेड डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे रिक्वायर्ड, वो लिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो वो डॉक्यूमेंट आप इस तरीके से कस्टमर को बता सकते हैं।
अगर किसी सर्विस के लिए एनओसी की रिक्वायरमेंट है, जैसे मान लीजिए GST Registration कोई करा रहा है, तो GST Registration में उनका खुद की प्रॉपर्टी नहीं है, उनकी प्रॉपर्टी उनके फादर के नेम पे है या उनके मदर के नेम पे या ब्रदर के नेम पे, तो उसमें एनओसी की रिक्वायरमेंट होती है। तो आपको एक और टैब यहाँ पे दिया गया है ऑल ऑर्डर एनओसी का। इससे क्या कर सकते हैं आप, एनओसी फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके सबके नाम लिखे हुए कि कौन से एनओसी का फॉर्मेट कौन सा है, जैसे consent letter, no objection certificate download कर सकते हैं। GST declaration for authorise signatory या ऑथोराइज लेटर फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं। बोर्ड रेजोल्यूशन फॉर्मेट डाउनलोड। तो ऐसे ही आप यहाँ से जितनी भी एनओसी रिक्वायर्ड है या कोई फॉर्मेट चाहिए आपको, तो वो रिक्वायर्ड फॉर्मेट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड उसके साथ साथ आपको बताना चाहूँगा मैं कि कोई भी सर्विस का ऑर्डर अगर आप कस्टमर को दे रहे हैं, यानी कस्टमर आपसे कोई सर्विस खरीद रहा है, तो वो आपसे उस सर्विस का इनवॉइस भी माँगता है। इनवॉइस के लिए आपको इनवॉइस मैनेजमेंट पे क्लिक करना होता है। अगर आप किसी को इनवॉइस क्रिएट करके देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इनवॉइस मैनेजमेंट पे क्लिक करना होगा। इनवॉइस मैनेजमेंट पर क्लिक करने के बाद आप सबसे पहले ऐड न्यू कस्टमर पे जाएँगे। जब आप ऐड न्यू कस्टमर पर जाते हैं तो यहाँ पे आपको कस्टमर की सभी डिटेल्स आपको यहाँ फिल करनी होगी। जैसे यहाँ पे उनका नाम, trade name, email address, line one यानी एड्रेस लाइन वन मतलब जो उनका रेसिडेंशियल या ऑफिशियल एड्रेस है उसका, अगर लाइन वन में ही पूरा एड्रेस आ जा रहा है तो ठीक है, नहीं तो लाइन टू में आप डाल सकते हैं। उनका सिटी, उनका पैन कार्ड नंबर डालना होगा, GST number डालना होगा, ठीक है, कॉन्टैक्ट नेम, पोस्टल कोड और फिर स्टेट। तो ये सारे डिटेल्स फिल करके आप ऐड पे क्लिक कर देंगे। ऐड पर जब आप क्लिक कर देते हैं, इसके बाद आपको सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कस्टमर का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आपके कस्टमर की डिटेल सेव हो जाएँगी। वहाँ से आप कस्टमर जिनका भी आपको इनवॉइस बनाना है वो सेलेक्ट कर लेंगे। फिर इनवॉइस डेट, किस डेट का इनवॉइस बनाना है और पेमेंट मेथड क्या था, ऑनलाइन या कैश, वो सेलेक्ट कर लेंगे। फिर प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे, क्या आपने कस्टमर को बेचा है। जैसे मान लीजिए आपने GST Registration बेचा है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अगर क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं तो वो भी आप बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि यूनिट प्राइस, देखिए कस्टमर के लिए चार सौ रुपए प्लस जीएसटी चार सौ बहत्तर रुपए का, बट कस्टमर को आपने हजार रुपए में बेच दिया, तो फिर आप यहाँ पे हजार रुपए एंटर करके आप यूनिट प्राइस को चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आप कैलकुलेट टोटल पे जाएँगे, देन आप क्रिएट इनवॉइस करेंगे, आपकी यहाँ पे इनवॉइस क्रिएट हो जाएगी और वो इनवॉइस फिर आप अपने कस्टमर को प्रोवाइड करा देंगे।
इसको पीडीएफ में आप डाउनलोड करके दे सकते हैं या प्रिंट आउट निकाल के भी इसको आप कस्टमर को दे सकते हैं। इस तरीके से आप कोई भी सर्विस को परचेस ऑर्डर प्लेस कर पाते हैं आप, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हमारे कुछ टैब्स दिए गए हैं, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रमोशनल मटेरियल। प्रमोशनल मटेरियल का जो टैब दिया गया है, इसमें आपको visiting card, letter head, pamphlets and banner, ठीक है, तो ये सब आपको यहाँ पे प्रोवाइड रहते हैं सॉफ्ट कॉपी में। इनको आप हार्ड कॉपी में प्रिंट करा सकते हैं अपने नियर बाय प्रिंटिंग शॉप से जाके, और इसमें हम कुछ भी आपको अपडेट करके नहीं देते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं नाम या एड्रेस कुछ भी हम यहाँ पे मेंशन करके नहीं देते हैं। ये सारी चीजें आपको उन्हीं से एडिट करानी होती है, वो आपको एडिट करके और ये प्रिंट करके प्रोवाइड करा देते हैं। जो भी आपको जिस भी नाम से आपको ये विजिटिंग कार्ड बनवाने हैं या आपको लेटर हेड बनवाना है या पैम्पलेट बनवाना है या बैनर छपवाना है, तो वो आप करा सकते हैं। हम आपको सॉफ्ट कॉपी दे देते हैं जो कि पीडीएफ फाइल और कोरल फाइल वर्जन में आपको मिलती है। अगर आपको प्रमोशनल मटेरियल हार्ड कॉपी में हमारे यहाँ से चाहिए तो हम आपको हार्ड कॉपी में भी प्रमोशनल मटेरियल प्रोवाइड करा देते हैं। हार्ड कॉपी प्रमोशनल मटेरियल के लिए आपको ऑर्डर प्रिंटिंग किट के ऑप्शन पे क्लिक करना होता है। ऑर्डर प्रिंटिंग किट पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एड टू कार्ट का, जिसमें आपको वन थाउजेंड रुपीज प्लस एटीन परसेंट GST यानी इलेवन हंड्रेड एंड एटी रुपीज पे करने होंगे। उसमें आपको सौ विजिटिंग कार्ड मिलेंगे, सौ पैम्पलेट मिलेंगे, सौ लेटर हेड मिलेंगे और एक जीएसटी सुविधा केंद्र बैग आपको मिलेगा, ठीक है। अगर आप क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं तो आप उसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, लाइक जैसे विजिटिंग कार्ड हो गया, पैम्पलेट्स हो गए या लेटर हेड हो गया, तो इसके अकॉर्डिंग आपके क्वांटिटी के अकॉर्डिंग चार्जेस भी इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको मिलता क्या क्या है, अगर आप नॉर्मली लेते हैं तो one thousand plus eighteen percent GST यानी इलेवन हंड्रेड एंड एटी रुपीज में आपको एक हंड्रेड विजिटिंग कार्ड मिलेगा, एक हंड्रेड आपको पैम्पलेट मिलेगा, हंड्रेड लेटर हेड मिलेंगे और एक जीएसटी सुविधा केंद्र बैग आपको मिलता है। इसके बाद आप इसे ऐड टू कार्ट करेंगे। ऐड टू कार्ट करने के बाद आप प्रोसीड टू चेकआउट पे जाएंगे सेम।
एंड उसके बाद आप यहाँ पे पेमेंट कर देंगे। पेमेंट आपके वॉलेट से डिडक्ट होगा, तो वॉलेट आपको रिचार्ज रखना जरूरी है। और उसके बाद आप प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करेंगे। तो जब आप ये ऑर्डर परचेज कर लेंगे, ऑर्डर प्लेस कर देंगे प्रिंटिंग किट का, तो उसके बाद जो हमारी कंसर्न टीम है related to order printing kit, वो आपको कांटेक्ट करेगी और आपसे डिटेल लेगी कि आपको अपने विजिटिंग कार्ड, पैम्पलेट और लेटर हेड पे क्या-क्या डिटेल्स मेंशन करवाना है। वो डिटेल्स आप हमें देंगे। आपका प्रिंटिंग किट जो प्रमोशनल मटेरियल होगा हार्ड कॉपी में, वो 14 टू 20 वर्किंग डेज में प्रिंट करा करके आपके दिए गए एड्रेस पे कुरियर के द्वारा पहुँचा दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट का टैब दिया गया है। ये सर्टिफिकेट के टैब से आप अपना सर्टिफिकेट जो है वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं सॉफ्ट कॉपी में। हार्ड कॉपी सर्टिफिकेट आपके एड्रेस पे भेजा जाता है, जो कि आपको within 14 to 20 working days के अंदर आपके एड्रेस पे वाया कुरियर मिल जाता है। इसके बाद है आपका सीआरएम इंस्ट्रक्शंस। सीआरएम इंस्ट्रक्शंस के अंदर हमने एक सीआरएम पोर्टल का पीडीएफ अपलोड करके आपको दिया हुआ है। आप यहाँ से पीडीएफ देख सकते हैं सीआरएम पोर्टल का कि कैसे आप उस पर वर्क कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं हम इंश्योरेंस और लोन सर्विसेज के बारे में। इंश्योरेंस सर्विस जो हमारी है यहाँ पे, इंश्योरेंस के अंदर आप जब जाएँगे तो यहाँ पे आपको ऐसे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक न्यू इंश्योरेंस जहाँ से कि आप इंश्योरेंस पोर्टल पे जाके लॉगिन कर सकते हैं, और एक है आपका इंश्योरेंस ट्रांजेक्शन जहाँ से आप इंश्योरेंस ट्रांजेक्शन देख सकते हैं। इंश्योरेंस में जब आप न्यू इंश्योरेंस पे क्लिक करते हैं तब आप इंश्योरेंस पोर्टल को लॉगिन कर पाएँगे। यहाँ से यहाँ पे हम दो पोर्टल अभी आपको प्रोवाइड करें, insurance portal one, insurance portal two. तो इंश्योरेंस पोर्टल वन जो है हमारा, आप इस पे क्लिक करते हैं तो आप इंश्योरेंस पोर्टल पे चले जाएँगे, जहाँ से कि आप car, two wheeler, commercial wheeler, health, travel, term plan, तो ये आप इंश्योरेंस यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरीके से जो आपका सेकंड है इंश्योरेंस पोर्टल टू, वहाँ से भी आप इंश्योरेंस कर सकते हैं। तो हम अभी आपको दो पोर्टल्स प्रोवाइड करा रहे हैं इंश्योरेंस के।
तो यहाँ पर आपको कार, बाइक, हेल्थ, टर्म ये इंश्योरेंस मिलते हैं। अब देखिए दोनों में फर्क क्या है, तो यहाँ पे कुछ कम इंश्योरेंस है, यहाँ पे ज्यादा इंश्योरेंस है, ठीक है। दोनों में डिफरेंस क्या है कि जो ये आपको इंश्योरेंस पोर्टल पे मिल रहा है, ठीक है, इसमें आप एक चीज देखेंगे तो आपको फर्स्ट वाले पे कॉमर्शियल व्हीकल भी मिल रहा है, ठीक है, ट्रैवल इंश्योरेंस भी मिल रहा है, तो ये चीजें सेकंड वाले में नहीं है। तो ये थोड़ा सा आपको अगर इसके बारे में और डिटेल में जानना है प्रोडक्ट का, तो इसमें आप एक काम कर सकते हैं, ट्रेनिंग शेड्यूल जो आपको दिया गया है, जैसे मैंने बताया था कि जहां से आप अपनी ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं, ट्रेनिंग शेड्यूल के अंदर जो हमारी इंश्योरेंस ट्रेनिंग होती है, ठीक है, वो आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं कि मैन इंश्योरेंस, टर्म इंश्योरेंस, या आप इसके अलावा जो हमारी हेल्थ इंश्योरेंस है, ठीक है, व्हीकल इंश्योरेंस है, तो ये ट्रेनिंग आपको प्रोवाइड की जाती है इंश्योरेंस की, और आपकी ट्रेनिंग को रजिस्टर्ड करके और इसके बारे में और जान सकते हैं। ऐसे ही आपको इंश्योरेंस ट्रांजेक्शन देखना है तो इंश्योरेंस में जो आपको इंश्योरेंस ट्रांजेक्शन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप अपनी इंश्योरेंस ट्रांजेक्शन को भी चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट टैब यहाँ पे दिया गया है लोन। लोन टैब के अंदर आप लोन पोर्टल पे लॉगिन कर सकते हैं। लोन पोर्टल पे जाने के लिए सबसे जो जरूरी चीज है आपके लिए वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें सबसे ज्यादा जरूरी क्या है लोन पोर्टल पे जाने के लिए कि आपको सबसे पहले ये चेक करना होगा कि जो कस्टमर आपसे लोन लेने आ रहा है वो उसके एरिया में वो लोन अवेलेबल है या नहीं है जो वो रिक्वायर्ड मांग रहा है आपसे। अभी कैसे चेक करेंगे तो उनका एरिया पिन कोड आप यहाँ पे एंटर करेंगे और फिर आप सबमिट एंड चेक पे क्लिक करेंगे, तो आपको यहाँ पे चेक हो जाएगा कि जो कस्टमर है जो आपसे लोन लेना चाह रहा है तो क्या उनके एरिया में वो वाला लोन अवेलेबल है या नहीं है। इसके बाद आप गो टू लोन पोर्टल पे जा करके और फिर आप लोन के लिए कस्टमर की लीड क्रिएट कर सकते हैं। वो लीड कंसर्न टीम है उनके पास जाती है और वो बैंक से वेरीफाई होती है कि क्या वो एलिजिबल है लोन लेने के लिए या नहीं है। Then उसके अकॉर्डिंग ही उनको लोन प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि मेनली सिबिल स्कोर हो गया, ये सब चीजें चेक की जाती है। तो इसके बारे में और डिटेल में जानने के लिए सेम ट्रेनिंग शेड्यूल में आपको एक लोन सर्विसेज ट्रेनिंग का एक ट्रेनिंग है 9 नंबर पे, आप उसके भी लिए भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आप उसकी ट्रेनिंग ले सकते हैं।
इसके अलावा माइक्रो एटीएम, आप माइक्रो एटीएम डिवाइस जो है वो आप परचेज कर सकते हैं। एक छोटा सा डिवाइस होता है हमारा माइक्रो एटीएम का, ठीक है, जिसके लिए आप कितनी डिवाइस चाहिए आप उसके लिए यहाँ से एक एप्लीकेशन डाल सकते हैं, ठीक है। आपकी ये जो रिक्वेस्ट है वो हमारी कंसर्न टीम के पास जाती है और फिर हमारी कंसर्न टीम आपको कॉल बैक करती है और उसके बारे में पूरी डिटेल आपको प्रोवाइड की जाती है और फिर आपका ऑर्डर लिया जाता है, ठीक है। ये आप इसकी भी ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं जो कि हमारी ट्रेनिंग शेड्यूल के अंदर अवेलेबल होती है। ट्रेनिंग ट्रेनिंग शेड्यूल के अंदर ये ट्रेनिंग आपको मिल जाती है। कौन से डे पे आपको मिलेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। ये ट्रेनिंग है डे 18 की, ठीक है, lead generation using micro ATM. तो ये वाली ट्रेनिंग आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ से आपको जानकारी प्रोवाइड कराई जाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं वेब सर्विसेज। हम आपको वेब सर्विसेज भी प्रोवाइड करा रहे हैं। वेब सर्विसेज के अंदर अभी हम आपको वेबसाइट पैकेज प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर कि आप एक page website, multi page website या e commerce वेबसाइट बनवा सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको क्या-क्या चीजें प्रोवाइड की जाती है। एक पेज वेबसाइट में आपको एक पेज की वेबसाइट मिलेगी, प्लस डोमेन मिलेगा, प्लस होस्टिंग मिलेगा, प्लस एक बिजनेस ईमेल मिलेगा, प्लस लोगो मिलेगा। ऐसे मल्टी पेज वेबसाइट में आपको multi page website plus domain plus hosting plus one business email and logo मिलेगा। e commerce website में आपको e commerce website plus domain plus hosting plus one business email plus logo plus twenty pages का आपको जो है वो एडिशनली जो वेबसाइट पे है मिलता है। बाकी आप इसके बारे में और डिटेल ले सकते हैं। उसके लिए आप जो हमारी नेक्स्ट जो हमारी ट्रेनिंग्स होती हैं वेब सर्विसेज की, वो वेब सर्विसेज की ट्रेनिंग आप ज्वाइन करके और वो आप कंप्लीट ले सकते हैं, जिसके बाद आप इसके बारे में अच्छे से जान पाएंगे कि कैसे आप वेब सर्विसेज दे सकते हैं। तो आपको वेबसाइट पैकेज मिलता है, इसमें ग्राफिक डिजाइनिंग पैकेज मिलता है, जहां पर आप किसी कस्टमर के लिए विजिटिंग कार्ड या ब्रोशर, पैम्पलेट या लोगो डिजाइन करा सकते हैं। ये सब सॉफ्ट कॉपी में ही आपको मिलेगा। लोकल मार्केटिंग पैकेज, जिसमें आप लिस्टिंग करवा सकते हैं किसी भी अपने कस्टमर की टोटल 10 लोकल वेबसाइट्स पे, या सिटी वाइज एसईओ प्रमोशन करवा सकते हैं, सोशल मीडिया पेज क्रिएशन करवा सकते हैं, फेसबुक एड्स किसी को चलवाना हो तो वो सर्विस आप उन्हें दे सकते हैं, गूगल एड्स की सर्विस आप उन्हें दे सकते हैं, सिक्योर करानी हो किसी को अपनी वेबसाइट तो वो भी आप उन्हें प्रोवाइड करा सकते हैं। तो ये हमारी वेब सर्विसेज हैं और इस पे आपके कूपन भी यूज हो जाते हैं। तो अगर आप कोई ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं एड टू कार्ट करके तो कूपन्स भी आप यहाँ पे लगवा सकते हैं और उसकी डिस्काउंट भी आपको मिल जाती है। इसके बाद हम आगे बात करते हैं रेफर एंड अर्न की। रेफर एंड अर्न का यहाँ पे आपको एक टैब मिला हुआ है, ठीक है। आप जीएसटी सुविधा केंद्र ऑनर हैं, आप अपनी तरह से ही अपने फ्रेंड, कलीग या नेबर्स को भी जीएसटी सुविधा केंद्र रेफरल कर सकते हैं। उसके लिए अगर आपको किसी को रेफर करना है तो रेफरल करने के लिए आपको उनकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे मेंशन करनी होगी। जैसे आप सबसे पहले उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आप ऐड कस्टमर पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे मान लीजिए करता हूँ तो यहाँ पे मैंने फोन नंबर डाला। अब मेरे को यहाँ पे डिटेल मिल जाएगी, जैसे मेरे को कस्टमर का नाम डालने के लिए email ID, city, pin code, add note, तो ये सब चीजें मैं यहाँ पे एंटर करके ऐड कस्टमर पे क्लिक कर दूंगा। तो जब मैं इसे ऐड कस्टमर करूंगा तो क्या होगा कि एक लीड क्रिएट हो जाएगी मेरे पोर्टल पे मेरे नाम से, और फिर जो हमारी जो सेल्स टीम है वो उस रेफर कस्टमर को कॉल करेगी और जब वो जीएसटी सुविधा केंद्र ओपन करवा लेंगे यानी फ्रेंचाइजी फीस पे कर देंगे, तब आपको एक टू थाउजेंड रुपीज का जो आपका रेफरल अमाउंट होता है वो आपको हमारी कंपनी की तरफ से प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो इस तरीके से आप रेफर एंड अर्न के माध्यम से भी अर्निंग कर सकते हैं। इसके अलावा मार्केटिंग का जो टैब आपको यहाँ दिया गया है, मार्केटिंग टैब के अंदर आपको हमारी तरफ से गूगल बिजनेस लिस्टिंग यानी ऑनलाइन गूगल पे आप अपने बिजनेस को कैसे लिस्ट कर सकते हैं, आप जस्ट डायल पे कैसे लिस्ट कर सकते हैं, ओएलएक्स पे कैसे लिस्ट कर सकते हैं, इंडिया मार्ट पे कैसे लिस्ट कर सकते हैं, सबके डॉक्यूमेंट लिंक आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए गए हैं हमारे द्वारा। ठीक है, तो आप यहाँ पे इस स्टेप्स को फॉलो करते हुए अपनी गूगल लिस्टिंग कर सकते हैं। ऐसे ही आप स्टेप को फॉलो करते हुए जस्ट डायल पे लिस्टिंग कर सकते हैं। तो ये सारे स्टेप्स आपको इन लिंक के अंदर बता दिए गए हैं हमारे द्वारा। इसके अलावा यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको एक ऑप्शन मिल रहा है जी टू सी सर्विसेज का। जी टू सी क्या है? गवर्नमेंट टू सिटीजन सर्विसेज। इसमें हम आपको national services, state wise services दो तरीके से प्रोवाइड कराते हैं। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, जैसे आपको स्टेट वाइज सर्विसेज देनी है किसी को, तो डायरेक्ट आप उस गवर्नमेंट पोर्टल पे यानी उस स्टेट की जो गवर्नमेंट पोर्टल है उसकी वेबसाइट पे आप डायरेक्ट जा सकते हैं। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश है, अब यहाँ से आप स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश है, तो मैं उत्तर प्रदेश के पोर्टल पे यहाँ से जा सकता हूँ, गवर्नमेंट पोर्टल पे, जहाँ से कि यहाँ पे मुझे पता चल जाएगा कि मैं यहाँ से क्या-क्या काम कर सकता हूँ। जैसे आप इस पोर्टल से ये सारी चीजें बना सकते हैं। तो ये कोई जीएसटी सुविधा केंद्र का पोर्टल नहीं है। मैं आपको एक जानकारी दे देता हूँ, जी टू सी सर्विसेज पे जीएसटी सुविधा केंद्र कोई भी सपोर्ट आपको प्रोवाइड नहीं कराता है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, एक फैसिलिटेट कर दिया गया है हमारे द्वारा आपको कि आप गवर्नमेंट पोर्टल को डायरेक्ट यूज कर सकते हैं यहाँ से लिंक करके। तो इस पे आपको कोई भी सपोर्ट हमारी टीम नहीं देती है। आपको इस पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन आपको उन्हीं कस्टमर के नाम से करना होता है जिनका आप कोई भी चीज बना रहे हैं। मान लीजिए किन्हीं को इनकम सर्टिफिकेट बनवाना है, तो जब आप इस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करेंगे ना, तो आप उन आवेदक के नाम से ही रजिस्ट्रेशन करेंगे जिनका आपको ये इनकम सर्टिफिकेट बनाना है। आप अपने नाम से इस पे नहीं रजिस्ट्रेशन करेंगे। इसके बाद बात करते हैं हम, यहाँ पे आपको एक टैब दिया गया माई टिकट्स का। माई टिकट्स टैब जो है यहाँ पे, आप इस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एफएक्यूज मिलते हैं, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। एफएक्यूज क्यों प्रोवाइड किए जाते हैं? तो एफएक्यूज इसलिए प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि जब भी आप कोई सर्विस यूज कर रहे हैं तो उसके रिलेटेड आपके माइंड में जो भी जनरल क्वेरीज आ रही हैं वो क्वेरीज आप जो है इजीली यहाँ से जान सकते, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए एईपीएस है, अब एईपीएस में आपको क्या-क्या डिवाइस लगेगी, तो आप नॉर्मली एफएक्यू में जाकर के यहाँ से क्वेश्चन देख सकते हैं, which device do we use for AEPS, तो यहाँ पे आपको उसका नाम मिल जाएगा। ऐसे ही आप जो अदर हमारे और भी एप्लीकेशन है यहाँ पे, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं और इनके एफएक्यूज जो हैं वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। अब आपको अगर लगता है कि आपके जो एफएक्यूज दिए गए हैं यहाँ पे, इन एफएक्यूज के अंदर आपको वो क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल रहा जो आपकी प्रॉब्लम है या आपको कुछ दिक्कत आ रही है, तब आप एक क्रिएट टिकट पे जाकर के अपनी एक टिकट क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपना सब्जेक्ट लिखना होगा। सब्जेक्ट के साथ आपको यहाँ पे अपना जो कंसर्न है उसको डिस्क्राइब करना होगा। अगर कोई अटैचमेंट फाइल लगाना चाहते हैं तो आप अटैचमेंट फाइल यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके बाद टिकट डिपार्टमेंट आपको चूज करना होगा, किस डिपार्टमेंट की टिकट है, यूटिलिटी की है, ऑनबोर्डिंग है, प्रिंट टिकट, सीआरएम रिलेटेड। उसके बाद सब डिपार्टमेंट, उसमें क्या इशू आपका आ रहा है। फिर अगर कोई ऑर्डर नंबर है उसके रिलेटेड तो आप बता सकते हैं, और आई एम नॉट रोबोट पे टिक करके आप सबमिट टिकट पे क्लिक कर सकते हैं। तो इससे आपकी टिकट क्रिएट हो जाएगी और आपकी जो टिकट है उस पे विद इन थर्टी मिनट्स हमारी जो कंसर्न टीम है वो आपको रिप्लाई कर देगी। ऐसे ही आपको अगर कोई पुरानी टिकट इसमें देखनी है तो एफएक्यू के अंदर ही जब आप माई टिकट पे क्लिक करते हैं, जब आप माई टिकट पे क्लिक करते हैं तो माई टिकट पे क्लिक करने के बाद माई ओल्ड टिकट पे अगर आप जाएँगे तो जो पुरानी टिकटें आपने जनरेट की थी वो टिकट की डिटेल भी आपको यहाँ पे मिल जाएँगे।
तो इस तरीके से आप इस सीआरएम पोर्टल को यूज कर पाएँगे, ठीक है। और अगर आपको कोई इश्यू आता है तो आप हमारी हेल्पलाइन zero one two zero six eight six zero seven eight nine पे कॉल कर सकते हैं और अपना जो हेल्पलाइन में आपकी जो क्वेरी है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद विद इन टेन मिनट्स आपको हमारी टीम की तरफ से कॉल बैक किया जाता है आपके कंसर्न के रिलेटेड और आपको उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाता है। बाकी इस पोर्टल में अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए हमारी जो ट्रेनिंग शेड्यूल है वहाँ पर आपको एक ट्रेनिंग है, एफएक्यू ट्रेनिंग हमारी, जो कि आप ज्वाइन कर सकते हैं क्वेश्चन आंसर सेशन के लिए। तो जो भी आपके डाउट रहेंगे सीआरएम पोर्टल से रिलेटेड, हम उस एफएक्यू ट्रेनिंग के अंदर आपके उन डाउट को भी सॉल्व करते हैं। तो आप ट्रेनिंग शेड्यूल में जाकर के क्वेश्चन आंसर एफएक्यू ट्रेनिंग के लिए भी आप यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं डे 21 की ट्रेनिंग है, question answer session for CRM and utility. और बाकी कोई अभी आपको कंसर्न होता है सर्विस के रिलेटेड तो फिर आप सपोर्ट टीम को कॉल कर सकते हैं zero one two zero six eight six zero seven eight nine पे। या अगर आपको ट्रेनिंग रिलेटेड कोई क्वेरी है सीआरएम ट्रेनिंग रिलेटेड तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं nine two zero five zero three eight seven one two पे। So thank you so much आप सभी का ट्रेनिंग सेशन को ज्वाइन करने के लिए। हम अपने ट्रेनिंग सेशन को अब यहाँ पे एंड करते हैं। थैंक यू सो मच आप सभी का।